So how we can manage with such disabled or special children? So special support for disabled children. अगर बच्चा स्पेशल है तो उसके लिए उसको तवज्जो भी स्पेशल चाहिए। Any kind of education plan is specific to this child. There is no sense of a one size fits all in response to special needs. जैसे हमने अर्ज़ किया, ये जितनी चीज़ें अभी हमने देखी हैं कि भाई ये तरह तरह की डिसेबिलिटीज़ हो सकती हैं, बिफोर बर्थ हो सकती हैं, आफ्टर बर्थ हो सकती हैं, एक्सीडेंटल हो सकती हैं, तो इनके लिए कोई एक तरीका या एक इलाज तो मुनासिब नहीं, वन साइज़ फिट्स ऑल तो नहीं है। हर बच्चे की कमज़ोरी अलग होगी और अलग इंटेंसिटी की या शिद्दत की होगी। कुछ बिल्कुल माइनर होती हैं जिनको छोटी मोटी थेरेपीज़ के ज़रिए, इलाज के ज़रिए रिकवर किया जा सकता है। कुछ शदीद होती हैं। अब जो शदीद है उनको कैसे मैनेज करना है, उनको एक्सेप्ट करना है, उनका इलाज करना है और किसी ना किसी तरह से जहाँ तक भी बच्चा सीख सकता है हमें उसको सिखाना है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में अगर स्पेशल एजुकेशन है तो अटेंशन भी स्पेशल चाहिए, प्लानिंग भी स्पेशल चाहिए और स्पेशल प्लेसेस भी चाहिए। So targets are discussed with parents and the children themselves as soon as they are able to participate. जैसे ही बच्चे आते हैं स्कूलों में, इदारों में, हॉस्पिटल्स में, तो वहाँ पे आ, सबसे पहले तो उनके पेरेंट्स के साथ मिलके और उनके डॉक्टर्स के साथ मिलके टारगेट्स पहले से तय कर लिए जाते हैं कि भाई आखिर हम अपने बच्चे को कहाँ तक लाना चाहते हैं। क्योंकि ज़ाहिर है, जैसे मैंने अर्ज़ किया, अगर उसकी जो डिसेबिलिटी है वो ख़ास है तो उसके टारगेट्स भी ख़ास होंगे कि वो कहाँ तक इम्प्रूव कर सकता है। क्या छोटी तकलीफ़ है तो वो ज़ाहिर है मुकम्मल तौर पे भी इम्प्रूव कर सकता होगा या किसी हद तक, और अगर तकलीफ़ ज़्यादा है तो कुछ ना कुछ तो वो बेहतर ज़रूर हो सकती होगी। इसलिए हम टारगेट सेट करते हैं, फिर उसके लिए हम स्ट्रैटेजीज़ बनाते हैं, उसके लिए हम प्लानिंग करते हैं और हम वालिदैन को और एजुकेटर्स को लूप में लाते हैं कि अब इनके साथ क्या करना है। So suitable additional help and codes of good practice reflect the variety of suitable responses. देखिए, एक बात तयशुदा है, डिसेबिलिटी को डिसरिस्पेक्ट के साथ डील नहीं किया जा सकता। डिसेबिलिटी को रिस्पेक्टफुली एक्सेप्ट करना है और फिर उसको मुनासिब इज़्ज़त और तवज्जो देते हुए उसका इलाज करना है, और जहाँ जहाँ उसको हेल्प की ज़रूरत होगी, ख्वाह आप एजुकेटर हैं, ख्वाह आप वालिदैन में से हैं, आपको वो तवज्जो अपने बच्चों को देना होगी। तो तभी हम एक सूटेबल जो है वो एनवायरनमेंट बच्चे के लिए पैदा कर सकते हैं।
Some, though not all, children will need special resources or equipment and practitioners may need additional training to support individual children. अब जब हम ये सब कुछ कर रहे होंगे तो जैसे हमने अर्ज़ किया डिसेबिलिटी की नौइयत के हिसाब से आपको मुख्तलिफ इक्विपमेंट भी चाहिए। जैसे हमने कहा कुछ विजुअल एड्स हैं, कुछ ऑडियो एड्स हैं, कुछ मूवमेंटल एड्स हैं, वो इस तरह की चीज़ें चाहिए होंगी। या हो सकता है जैसे व्हील चेयर एक इक्विपमेंट ही है ना, जो बच्चा इंडिपेंडेंटली मूव नहीं कर सकता, उसके लिए हम व्हील चेयर का बंदोबस्त करते हैं। ख़ास किस्म की टेबल्स होती हैं जिन पे बच्चे काम कर सकें और उनके एनवायरनमेंट ख़ास किस्म का होता है। तो हमने देखना ये है कि कौन से स्पेशल रिसोर्सेज हम उनको प्रोवाइड कर सकते हैं। स्पेशल एजुकेशन के इदारों में तो ये चीज़ें अमूमन होती हैं, लेकिन जब आप इंक्लूजन की बात करते हैं तो फिर आपको ख़ास तौर पे इन चीज़ों का ख्याल रखना है। मिसाल के तौर पर अब हमारी ऐसी कैंपेन है ना, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जितने भी इदारे बन रहे हैं, ख्वाह वो यूनिवर्सिटीज़ हैं, ख्वाह कॉलेजेस हैं, ख्वाह वो हमारे किंडरगार्टन स्कूल्स हैं, छोटे प्राइमरी स्कूल्स हैं, उनके अंदर व्हील चेयर के लिए एक रास्ता ज़रूर देते हैं, ताकि ऐसे बच्चे जो व्हील चेयर पे आ रहे होंगे वो सीढ़ियाँ तो ज़ाहिर नहीं चढ़ सकते, तो फिर उनके लिए स्लोप्स दी हुई होती हैं। तो और भी बहुत से ऐसे रिसोर्सेज हैं जिनको हम इंक्लूजन में ला सकते हैं, तो ये रिसोर्सेज हमें उनको प्रोवाइड करना है। Then we always need to learn what the disability or health conditions means for this child. देखिए, हमें सबसे ज़्यादा अहम बात ये लगनी चाहिए कि ये डिसेबिलिटी हमारे बच्चे का नुकसान कितना कर रही है और वो इसको समझता क्या है। उसके नुकसान को समझते हुए अप्रोप्रिएट स्ट्रैटेजीज हमें अपनानी हैं और हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि वो नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ आए। एटलीस्ट वो जितना ज़्यादा अपने पोटेंशियल्स को यूज़ कर सकता है, जितना ज़्यादा वो सीख सकता है, जितना अच्छा वो माशरे का रुकन बन सकता है, उतना तो हम उसको लेके आएँ। अगर हम सब मायूसी का शिकार होंगे, वालिदैन भी और बाकी लोग भी, तो फिर बच्चा तो वहीं का वहीं रह जाएगा, वो तो ख़ास तौर पे उसका शिकार हो जाएगा। उसके फीलिंग्स को समझने की ज़रूरत है। अगर वो उसके ऊपर आप यूँ समझें कि हौसला अफजाई की कोई सूरत है तो आप हौसला अफजाई कीजिए। अगर आप समझते हैं कि आपकी मदद से, आपकी इनकरेजमेंट से वो बच्चा ज़्यादा बेहतर कर रहा है तो उतनी इनकरेजमेंट दें। समटाइम्स आपने देखा हो ऑटिस्टिक जो बच्चे हैं उनको आप अप्रिशिएट करते हैं, उनको हौसला देते हैं, तो वो काफ़ी बेहतर परफॉर्म करते हैं। क्योंकि ऐसे बहुत से डिसेबिलिटीज़ हैं जिसमें बच्चे को छोटे छोटे टारगेट्स देके आप उनके अंदर सेंस ऑफ अचीवमेंट पैदा कर सकते हैं। Then put this knowledge into practice within the context of working with individual children and their families. देखिए, जो इस जो भी स्पेशल बच्चा हो, वैसे तो आम बच्चों को भी हम ये कहते हैं कि उनके वालिदैन की शमूलियत के बगैर वो कुछ भी नहीं कर सकते।
लेकिन डिसेबल बच्चों का मामला कुछ और भी सीरियस है। तो वालिदैन को भी एक कदम और आगे बढ़ के थोड़ी और कोशिश और एफर्ट करके और इसी तरह इदारे को भी और एफर्ट करके, असातिज़ा को भी मज़ीद एफर्ट करके लेके आना है उस मुकाम तक जहाँ वो किसी के मोहताज ना रहें।